हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है meri apni Rasoi चैनल पर। आज मैं बनाऊँगी इतने अच्छे आलू के गर्मा गर्म पकोड़े, वो भी एकदम अलग तरीके से, एकदम नए तरीके से, और खाने में इनका स्वाद इतना कि आज से पहले आपने कभी नहीं खाए होंगे। अगर खाने हैं तो चलते हैं वीडियो की तरफ। ये छह आलू हैं जिनको मैंने पहले से उबाल लिया है, अब छील भी लिया है। अब क्या करना है, इनके हमने पीस निकालने हैं, ऐसे चक्कू से गोल पीस निकालने हैं। पीस हम ना तो ज़्यादा मोटा काटेंगे और ना ही ज़्यादा पतला कि छूने से भी हमारा पीस टूट जाए, ऐसे भी नहीं काटने हैं। ये देख सकते हो आप, मैं कितना मोटा इनको काट रही हूँ। मतलब एक आलू से आप पांच पीस भी निकाल सकते हो और चार भी, इससे कम और इससे ज़्यादा मत निकालना। ये देखिए, क्योंकि अगर हम इसको इस्तेमाल करेंगे तब ये टूट जाएंगे तो जो हम बनाना चाहते हैं वो इसका नहीं बनेगा। इसलिए देखिए मैंने इन सभी को गोल पीस में, और इस ये देखो मैंने इतने मोटे इनको रखा है, आप भी इतने ही रख लेना। फिर हमने क्या करना है, हमने लेना है डेढ़ सौ ग्राम बेसन लिया, ये डेढ़ सौ ग्राम बेसन है। फिर इसमें हम एक चम्मच हल्दी डाल देंगे और इसके हिसाब से हमने डेढ़ चम्मच इसमें नमक डालना है। ये छोटी चम्मच है, ज़्यादा बड़ी नहीं है, अगर आपके पास बड़ी है तो एक डाल लेना। ये है धनिया पाउडर और ये लहसुन, अदरक और हरी मिर्च को कूट के डाल दिया मैंने, और थोड़ी सी लाल मिर्च भी डाल दी है। इनको करेंगे अब मिक्स हम, इनको अच्छे तरीके से हम मिला लेंगे। और इसका जो हम घोल बनाएंगे ना, वो ना तो एकदम टाइट होना चाहिए कि कुछ होएगा भी नहीं उससे, और ना ही एकदम पतला होना चाहिए। ये देख, अब मैं दिखा रही हूँ आपको कैसा बनाना है इसको कि आलू हमारे, ये देखिए एकदम टाइट भी नहीं है ये और एकदम ढीला भी नहीं है हमारा पेस्ट है जो आलू का। ये देखिए इसमें हमने आलू को जो डीप किया है वो आराम से उठ सकता है और टूटेगा नहीं, ऐसा बनाया है। मैं दिखाती हूँ आगे आपको। ये देखिए आलू को मैं हम इस तरह उलट पुलट करके इसके चारों तरफ इसको बेसन को चिपका लेंगे। और इतना मोटा रखना है बेसन को, मतलब इसका इतना गाढ़ा रखना है पेस्ट कि इसके ऊपर अच्छी सी परत जम जाए, एक लहर इसके ऊपर अच्छी सी आ जाए जो खाते टाइम भी एकदम बहुत ही अच्छी लगेगी। अगर एकदम पतला बेसन रखोगे तो वो क्या होगा कि एकदम पतली सी लहर आएगी इसके ऊपर, जो खाते टाइम पपड़ी सी लगेगी, वो अच्छी नहीं लगेगी। इसलिए हम इसको थोड़ा सा बेसन को गाढ़ा रखा है ताकि जो आलू है उसके ऊपर अच्छे से उसकी कोटिंग हो जाए और वो फिर खाते टाइम एकदम बढ़िया लगे।
ये देखिए आलू का मेरा इसका पकोड़े का साइज़ देखो, कितने अच्छे, कितने बड़े बड़े पकोड़े हैं और ये देखने में भी इतने सुंदर लग रहे हैं और खाने में तो इनके लाजवाब है, ये बहुत ही टेस्टी है। फिर सुबह सुबह भी कुछ अगर आपको नहीं खाने को पसंद, आज क्या बनाए क्या नहीं बनाए, बच्चों को क्या देना है, तो झटपट से दो तीन आलू उबालो और ऐसे बना को बच्चों के टिफिन में भी दे सकते हो आप। ये देख लो इतने अच्छे बन के तैयार होते हैं ये। ये सभी पकौड़ों को माफ़ कर देगा अगर आप इन्हें एक बार बना के देखोगे। यकीन मानिए दोस्तों, ये बहुत ही टेस्टी पकौड़े हैं। आप इन्हें आलू वड़ा, पकौड़ा कुछ भी कह सकते हो, ये हर एक इसमें बहुत ही बढ़िया लगते हैं। अगर आपको मेरे बनाने का तरीका अच्छा लगता है, लगा है, तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना दोस्तों। जो उसके पास में जो घंटी है उसको भी एक बार दबा दिया करो, क्योंकि मेरी आगे जितनी भी आने वाली वीडियो है सभी आपके पास सबसे पहले आए। ये देखिए मैंने इनको झटपट से बना दिया है। कितने मोटे मोटे और कितने टेस्टी पकोड़े मैंने बना दिए हैं। अब क्या करना है, इनमें एक जादुई काम करना है, इससे उसका स्वाद और भी बढ़ जाएगा। जो काला नमक होता है ना, जो चाट मसाला होता है, जो चाट बनाते हैं उसके ऊपर जो ऐसे वो जो ठेले वाले होते हैं वो उसको ऊपर नहीं ऐसे डाल देते हैं, वही चाट मसाला ये। आपने देखा होगा कभी ठेले पे ब्रेड खा के, तो ब्रेड के ऊपर भी वो जो चाट काला नमक का जो चूरन होता है ना वो डालता, वो वही डाल दिया मैंने। और कसम से अगर ये डालने के बाद इतने टेस्टी लगते हैं ये पकोड़े कि आप एक बार खा लोगे ना, आपके घर में जब भी मेहमान आओगे आप इसे ही बना के उनको देना पसंद करोगे, क्योंकि ये खाने के बाद तारीफ के लायक।